अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। तो जी आज है वेडनेसडे का दिन और धूप कभी आ जा आ जा रही थी धूप। मैंने चारपाई बाहर निकाली के बैठती हूँ धूप में और धूप चली गई और हवा भी इतनी तेज़ थी कि लकड़ियों की आग जल ही नहीं रही थी। तो मैंने आज दोपहर में Matar Pulao बनाना है तो इसके लिए मैं मटर निकालने बैठ गई धूप में। शुक्र है थोड़ी सी धूप आ गई, लेकिन हवा आज बहुत तेज़ थी, पूरा टाइम ठंडी हवा ही लगती रही है। और ये वही मटर है जो उस दिन सब्ज़ी में आए थे, हाफ़ के जी के। तो मैंने निकाल लिया, मसाला डा मसाला भी बना लिया मैंने, हर चीज़ कट करने लगी हूँ। और ये प्याज है, और प्याज है दो सौ अस्सी रुपये किलो हो गए प्याज, इसलिए मैं तो एक ही प्याज डालती हूँ। तो सारी औरतें ही ऐसे करती हैं घर। और फिर ऑयल डालने वाला है तो मैं ऑयल की बोतल रिफ़िल कर रही हूँ। और ये मेरे पास कल वाला आलू का मिक्सचर पड़ा हुआ था, तो इसकी मैं टिक्कियाँ बनाने लगी हूँ। Left Over कल का पड़ा हुआ था और मैंने टिक्कियाँ बना ली इसकी। और इस पर मैं बेसन की कोटिंग करूँगी। पहले मैं अंडे की कोटिंग करती थी, वो भी मज़े की लगती है, लेकिन बेसन की बहुत ही मज़े की लगती है, बाज़ार जैसे लगते हैं। तो मुझे बाज़ार की टिक्कियाँ बहुत पसंद है। और ये मैंने एक खीरा और एक टमाटर, छोटा सा प्याज लिया। मैं आज चटनी का रायता नहीं बनाऊँगा बनाऊँगी, सलाद का रायता मैं बना रही हूँ दही में। तो फोक की मदद से थोड़ी सी दही मेरे पास पड़ी थी, तो मैंने फोक की मदद से इसको फेंट लिया और इसमें मैंने थोड़ा सा नमक डाल दिया। आप लोग कौन कौन से रायते बनाते हैं? मैं कद्दू का रायता बहुत अच्छा बना लेती हूँ, इंशाल्लाह आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। और थोड़ा सा मैंने इसमें ज़ीरे का पाउडर डाल दिया, पाउडर भी नहीं है, थोड़ा सा मोटा कुटा हुआ है। और चाट मसाला और नमक और कोई चीज़ नहीं मैंने इसमें शामिल की। तो रायता भी मेरा तैयार हो गया है। और साथ ही मैं चावल बना रही हूँ। प्याज सुरख हो गए हैं, तो ये मैंने लहसुन अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट बना लिया। इसमें पानी डाल के टमाटर डाल के इसमें मैं डालती हूँ तो बड़ी अच्छी खुशबू आती है। और साथ ही मैंने इसमें मटर डाल दिया और देखे धूप भी निकल आई है। और मैंने पानी लगा दिया। मैंने डेढ़ गिलास चावल बना रही हूँ और पानी लगा के मटर डाल के और अब चावल डाल दूँगी। और ये मैंने बेसन की लई सी बना ली है, इसमें मैंने थोड़ा सा ज़ीरा और नमक शामिल किया है, तो इसी की कोटिंग करूँगी मैं टिक्कियों पे। और आप सुनाएं आप लोग कैसे हैं? मैं साथ साथ मैस भी क्लियर कर रही हूँ। आप लोग सुनाएं आप लोग कैसे हैं? धूप कहाँ कहाँ आज निकली और आप लोग कहाँ कहाँ से मुझे देख रहे हैं, कमेंट में ज़रूर बताया करें। और ये देखें बहुत ही मज़े की मेरी आलू की टिक्कियाँ बन चुकी हैं। तो इसको फ्राई कर रही हूँ, डीप फ्राई कर रही हूँ, क्योंकि बेसन लगाया है ना इसलिए अंदर तक पक जाएंगी। और बेसन से आप लोग भी फ्राई किया करें, बहुत ही मज़े की बनती हैं।
ये ये मैंने अखबार रखी है, इसमें मैं निकाल के रखूँगी और अढ़ाई बज चुके हैं, खाने का टाइम हो गया है। और देखिए मेरी प्लेट तो मैंने तैयार कर ली है। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब किया करें। अगली वीडियो तक अल्लाह हाफिज़।